Hey guys, we are going to look at what exactly the truthy and falsy values are. Okay, so exactly क्या है कि falsy values क्या होती हैं। Before going into the code हम बात करेंगे कुछ टर्म्स की, ठीक है। सो, देखिए पांच चीज़ें होती हैं, ज़ीरो, अनडिफाइंड, आपके string, null and not a number is a falsy values. Okay, अब फॉल्सी Values का कॉन्सेप्ट क्या है? सपोज that कि देखिए हर एक वैल्यू जो होती है वो एग्जैक्टली फॉल्स नहीं होती, बट क्या होता है कि टाइप coercion होता है या फिर टाइप कन्वर्जन कर लीजिए, तो यहाँ पे टाइप coercion होता है, ठीक है। यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपकी JavaScript टाइप coercion कर रही है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है कि हम अगर किसी भी फॉल्सी Values को अब बूलियन में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे तो वो फॉल्स बन जाएगी, वो फॉल्सी वैल्यू बन जाएगी, ठीक है। आप if you are trying to convert a falsy value in a boolean then it may become, it can become falsy value. Okay, so the thing is कि हम पहले फॉल्सी Values को देखेंगे, फिर देखेंगे Truthy Values क्या चीज़ होती हैं, और उसके बाद एक कंडीशनल स्टेटमेंट लगा कर हम चेक करेंगे कि whether it is working और not. So let's jump into our code. Okay, so हम यहाँ पे आ गए हैं और हम कहते हैं कि what are the falsy values are, ठीक है। फॉल्सी Values देखो मैं पांच लेता हूँ। पहली बात है ज़ीरो, दूसरी है एक नल String, तीसरी है नल वैल्यू, चौथी है अनडिफाइंड, और पांचवी क्या हो सकती है not a number. One two three four five. Okay, and let me wrap it into a single line comment. Okay, अब क्या है कि मान लो मैं कहता हूँ कि कंसोल डॉट लॉग, ठीक है, और मैं एक बूलियन वैल्यू को कन्वर्ट करना चाहता हूँ, ठीक है। एक बूलियन वैल्यू में मैंने डाल दिया ज़ीरो। अब ये क्या है, ये डेफिनेटली मेरी फॉल्सी वैल्यू है, ठीक है। तो ये मुझे फॉल्स रिप्रेजेंट करेगी, करेगी कि नहीं, ऑब्वियस सी बात करेगी, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग बूलियन करता हूँ और मैं यहाँ पे कहता हूँ कि मेरे को एक और नंबर दे दो, मान लो not a number दे दे, ठीक है। अब मैं इन दोनों को कंसोल में जाकर चेक करता हूँ whether they are falsy values और नॉट। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि not a number is undefined, you have to define a number. तो हम चेक करते हैं अनडिफाइंड में, ठीक है, अनडिफाइंड में हम चेक करते हैं। अब देखिए दोनों फॉल्सी Values हैं। अब हमें इन्हें कन्वर्ट किया बूलियन में, अब ये फॉल्स बन गई, ठीक है। अब Truthy Values की अगर बात की जाए तो मान लीजिए कि अगर कंसोल डॉट लॉग और मैं नॉर्मली एक String लेता हूँ, ठीक है, String वो भी एम्प्टी नहीं, ठीक है, एम्प्टी यहाँ पे String नहीं है। अब मैं कहता हूँ कि हेलो, ये मेरी एक String हो गई, ठीक है। तो hello string is not in this particular list, which means it become true and ये है Truthy वैल्यू, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ट्रू आ रहा है, ठीक है। तो हमें कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि ये पांच जो चीज़ हैं वो फॉल्सी Values होंगी तब जब हम इनको बूलियन में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब मान लीजिए कि मैं एक और डिमॉन्स्ट्रेशन देता हूँ आपको। मान लो कंसोल डॉट लॉग हमने किया और मैंने यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट ले लिया, ठीक है। अब देखो ऑब्जेक्ट अलग चीज़ है, ठीक है, एम्प्टी String अलग चीज़ है, ठीक है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट है ये, what does it mean कि ये Truthy वैल्यू हो सकती है because it doesn't involve in this, in this list, okay, it, it is not here. So ये क्या है कि ये Truthy वैल्यू है, ऑब्वियसली बात है ट्रू रिप्रेजेंट कर रही है। बट अगर यहीं पे भी इसी पर्टिकुलर कोड में मैंने अगर एम्प्टी String ले ली तो वो क्या रिप्रेजेंट करेगा भाई, वो Falsy वैल्यू के अंदर है तो डेफिनेटली ये Falsy वैल्यू रिप्रेजेंट करेगा। अब देखिए कि क्या है कि Truthy एंड Falsy वैल्यू में क्या है कि देखो क्या होता है कि the conversion of conversion to Boolean is always implicit, ठीक है। तो जो क्या है कि इम्प्लिसिट होता है, एक्सप्लिसिट नहीं होता, ठीक है। जो कन्वर्जन होता है बूलियन में, फिर से ध्यान दीजिएगा, जो कन्वर्जन होता है बूलियन में वो इम्प्लिसिट होता है, not explicit, ठीक है। अब क्या होता है कि इसमें क्या होता है कि coercion करता है, मतलब कि आपका जो JavaScript है वो बिहाइंड the scene चीज़ों को कन्वर्ट कर रहा है। अब आप सोचते होंगे कि यार एक्चुअल में ये ऐसा मान लो कि coercion हो रहा है तो वो coercion में के कॉन्सेप्ट में आना चाहिए, नहीं। देखिए क्या होता है कि टाइप coercion में दो तरीके की चीज़ें होंगी, पहली होगी एक लॉजिकल ऑपरेटर और दूसरी होगी लॉजिकल कॉन्टेक्स्ट। अब देखिए लॉजिकल कॉन्टेक्स्ट को हम बाद में देखेंगे। लॉजिकल कॉन्टेक्स्ट क्या होता है कि logical context like it's like, uh, जैसे कि Conditional Statements हो गए। अभी हम कंडीशनल स्टेटमेंट को देखकर हम कुछ चीज़ें डिमॉन्स्ट्रेशन करेंगे यहाँ पे, ठीक है, हमारी Falsy Values और Truthy Values के लिए, ठीक है। तो सपोज that कि मान लीजिए कि Conditional Statements हैं, हाँ? अब मैं कहता हूँ कि मान लो मैं Conditional Statements को यूज़ करता हूँ और मैं आपको बताता हूँ। तो मान लो एक, एक कांस्टेंट ले लिया, सपोज that एक इंसान है, उसकी सैलरी है, अगर उसके पास सैलरी है, ठीक है, if have salary, ठीक है, if have salary, अगर मान लो इस इंसान के पास सैलरी है, ठीक है, और मान लो इस पर्टिकुलर इंसान के पास ज़ीरो सैलरी है, ठीक है, अब ज़ीरो सैलरी है तो मैं कहूँगा कि if, if have salary then console dot log you may spend money on vacation, ठीक है, वेकेशन। अब अगर आपके पास सैलरी है तो आप स्पेंड करो मनी को सैलरी वेकेशन पे, हाँ ठीक है। अब एल्स, इस एक एल्स है, सो मैं यहाँ पे कहता हूँ कि यो, यहाँ पे कहता हूँ कि your B U D G T budget is low. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि मैंने कहा कि या तो सैल, अगर सैलरी है तो स्पेंड करो, और बजट यानी कि अगर नहीं है तो बजट तुम्हारा लो है, ठीक है, you can not go. तो अभी यहाँ पे क्या होगा कि आप सोचिए कि यहाँ पे एग्जीक्यूशन का होगा, यहाँ पे नंबर है, आप सोच रहे होंगे यही एग्जीक्यूशन होगा, नहीं, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे एग्जीक्यूट एक्चुअल में मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे you, you budget, uh, your budget is low, not you budget, okay, your budget is low, ठीक है। अब क्या मुद्दा क्या है, देखिए ये जो वैल्यू है ये है फॉल्सी वैल्यू, ठीक है, ओके। उसके बाद अगर ये फॉल्सी Values है which means zero is a falsy value, JavaScript ने बिहाइंड द सीन्स coercion कर लिया। अब coercion में क्या हुआ कि इसने इस पर्टिकुलर वैल्यू को फॉल्सी वैल्यू बता दिया। अगर इफ स्टेटमेंट में क्या होता है, या तो ये स्टेटमेंट सही है तो ये रन करेगा, या तो गलत है तो ये रन करेगा, विच मीन्स क्या है, coercion हुआ तो यहाँ पे ये फॉल्सी वैल्यू हो गई, विच मीन्स ये स्टेटमेंट फॉल्स हो गया, इस वजह से एल्स ब्लॉक आपका रन हो रहा है, ठीक है। आपको, अ, अगर इसमें कंफ्यूजन है, देखिए अगर मैं अब यहीं पे मैं कह देता हूँ कि मान लो उसके पास टेन थाउजेंड रुपीज़ है, ठीक है, अब वो जा सकता है ट्रिप पे, तो यहाँ पे if salary is one thousand, अब यहाँ पे ये फॉल्सी Values के इन, अन, अंदर नहीं है, ठीक है, which means we already have a integer and if this will going to be converted into the truthy value, okay. अब यहाँ पे क्या है, you may spend money on vacation, which means कि यहाँ पे Truthy वैल्यू एक्चुअल में हो गई, ठीक है, यहाँ पे ये फॉल्सी वैल्यू नहीं है। तो अगर आप कभी भी स्टेटमेंट में मान लो बूलियन में कन्वर्ट करते हो कोई चीज़ को, तो ये इस तरह से आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और ये बहुत ही you know बड़ा ही सिंपल सा केस है, I don't use it so much, but या ये चीज़ आपको जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो हमने Truthy & Falsy Values के बारे में जान लिया है और हम देखेंगे नेक्स्ट टाइम में Equality Operators क्या होते हैं। हम धीरे-धीरे करके सारी JavaScript को पूरी तरीके से खंगाल डालेंगे और हर एक कॉन्सेप्ट को पूरी क्लियर तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। So thanks for watching guys, bye bye, take care.